क्या होता है कि जब से सोहनी का रिश्ता झबरू ने तोड़ा था तब से आए दिन उनके घर में दुर्घटनाएं होने लगी। किसी ज्योतिषी से पूछा तो उसने बताया कि उस लड़की का श्राप तुम्हें सता रहा है जिससे तुमने रिश्ता तोड़ दिया, अतः तभी भला होगा जब सोहनी से तुम शादी करो। अब तो झबरू के घरवाले तुला के पास सोहनी के रिश्ते का प्रस्ताव लेकर आते हैं। सोहनी के माता पिता तो तैयार थे ही, शादी का दिन तय कर दिया। बारात आ गई और जब फेरे होने लगे तो सोहनी ने साफ इनकार कर दिया कि मेरा पति सिर्फ महिवाल है, मैं शादी नहीं और से नहीं कराऊंगी। अतः दूल्हा व बाराती सब उठ खड़े होते हैं। रात का समय था। सोहनी महिवाल से मिलने नदी की तरफ चल देती है तो उसके हाथ में झबरू की बहन मलकानी ने एक कच्चा घड़ा दे दिया, क्योंकि घड़े के सहारे तैरकर ही सोहनी नदी पार रोजाना किया करती थी। सोहनी ने महिवाल को आवाज लगाई। महिवाल नदी के उस पार था, सोहनी इस पार, और सोहनी ने भी महिवाल को पुकारा। सोहनी घड़े को लेकर नदी में तैरने लगी। उसी समय नदी में तूफान आ गया और कच्चा घड़ा भी टूटने लगा। तो सोहनी व महिवाल के किस प्रकार से आखिरी समय पर सवाल जवाब होते हैं। सोहनी आजा पार किनारे,
कैसे आऊं दिल के प्यारे खतरा जाने का,
मन आवण का खतरा लागे तूफान का, सोहनी आजा पार किनारे।
कैसे आऊं दिल के प्यारे खतरा जाने का।
हो मन आवण का खतरा लागे तूफान का, सोहनी आजा पार किनारे। हाँ तने देख मन खिल गई कैसे अंधेरे में,
तेरे दरस की प्यासी सू मैं, प्रेम फंसा तेरे में।
हो लिकड़ दरिया में गात साध के,
आगी सर पे कफन बांध के नहीं मोह प्राण का।
उठ दरिया के मां झाल काम न आसान का, सोहनी आजा पार किनारे।
और इस प्रकार से सोहनी उधर से घड़े के सहारे चल देती है और इधर से घड़ा टूटने लगता है। सोहनी देखती है घड़ा टूट रहा है, तूफान भी आने लगता है। किस तरह से बात बनती है। हाँ उठ रहा से तूफान भयानक, बांसो जल चढ़ा।
टूटन ने हो रहा से यो मेरा कच्चा सा घड़ा,
हो क्यों ल्याई कच्चा घड़ा उठा के,
दई मन नार कोई पकड़ा के बेरा ना बेईमान का।
मैं जान गया यो काम किसे शैतान का। सोहनी आजा पार किनारे। इस प्रकार से इधर से महिवाल भी तैर करके चल देता है, उधर से सोहनी पानी में घड़े के सहारे आ रही है। किस प्रकार से दरिया के बीच धार में मिलते हैं, क्या होता है। हाँ मत घबरावे आगा से तेरा दिल बर्तन बचा ले।
घड़ा टूट के चल दिया तू बाहों में मन उठा ले,
हो मन ले बाहों के मातू ले ली।
मैं तेरे हाथों में न्यू झोली आ गया आनंद स्वर्ग समान का।
हो जल बढ़ता आवे पता नहीं परवान का। सोहनी आजा पार किनारे। इस प्रकार से घड़ा तो टूट गया और महिवाल ने सोहनी को अपनी बाहों में उठा लिया, लेकिन अब तो महिवाल भी सोहनी को नहीं साध सका और सोहनी भी डूबने लगी और महिवाल भी डूबने लगा। अब क्या होता है, डूबने को जब होते हैं आखिरी समय में क्या कहते हैं। ले मैं तो चाल पड़ायो, खत्म हो लिया जीवन।
मैं भी साथ चलूं तेरे म्हारा जन्म मरण का बंधन,
हो ना प्यार करनिया दुनिया में मरते,
अमर वे नाम जगत में करते सब जिक्र करें बलिदान का।
कह जय सिंह इंसान क्यों दुश्मन इंसान का। सोहनी आजा पार किनारे।
कैसे आऊं दिल के प्यारे खतरा जान का।
मन इसी बात का डर था आया तूफान का। सोहनी आजा पार किनारे। इस प्रकार से सोहनी व महिवाल नदी की धार के बीच में ही डूब जाते हैं और वो सदा सदा के लिए अमर हो जाते हैं। सज्जन प्रेमियों, सोहनी महिवाल का ये किस्सा अब यहीं समाप्त होता है। यह किस्सा आपने हमारे द्वारा गाया Sonotek कैसेट कंपनी के माध्यम से सुना। धन्यवाद।